फिर से यहां की जनता चौथी बार भारती जनता पार्टी को असिरवात देकर सरकार में बैठाई है तो सबसे बड़ा चैलेंज तो हम लोगों के पास था कि सरकार के परती जो एक जनता का अब विस्वास था उस विस्वास को हासिल करना और हम समझते हैं कि इन साथ महना के का सरकार काल में वो विस्वास हम लोगों ने हाशिल किया है और मोदी की गारंटी जिस पर हम लोगोंको यहां का जनादिस मिला है सरकार में बैठे हैं साथ महिने में ही मोदी की गारंटी का बहुत सारा काम परधानमंति आवास हमारे किशानों का धान 21 कुइंटल परती एकड़ खरीदना 31 सो रुपया प्रती कुइंटल धान का कीमत देना 70 लाग से ज्यादा माता बहनों को महतारी बंदन योजना में प्रती महना 1009 के खाते में भेजना रामलला दर्सन योजना का सुभारम करना प्रती जैसे गोटाले को सीवियाई को सोपना इस सब काम मात्रई 6-7 महने के कारकाल में हमारी सरकार ने किया है और एक सरकार के प्रती चतिगड़ की जनता का विश्वास लोटा है विश्वास बढ़ा है विश्वदेव जी आपकी बड़ी विश्व टुप लबदी है 36 कड़किया पहले आधी वासी मुखे मंत्री है आधी बहुत समय पहले से जो औरिजिनल जो यहां के वासी है आधी वासी आपकी लेके दौड बड़ी लंबी रही है पिछले 50 साल से आपकी दौड और कश्मक आपकी जा रही है आप 10 साल के थे आपके पिताजी गुजर गए आपके दो चोटे बाई थे आपको उनकी भी देखरे करनी थी चौती कक्षा में आप पढ़ते थे उसके बाद 35 साल का आपका राजनीतिक जीवन रहा कई उतार चड़ाव आपने देखे और लेकिन अब है कि वो धीरे हुई और अब उसको तेजी से रफ्तार कैसे दे पाएंगे आप आपने कुछ बाते अभी बताएं लेकिन अगर हम सिरफ आदिवासी समुदाए कि अगर हम बात करें उनको किस तरीके से रफ्तार दे पाएंगे आप देखे 36 गड़ में आदिवासी पापूलेशन 32 परसेंट है और मैं भी एक आदिवासी परिवार से हूँ और 10 साल हमारी उमर थी तभी हमारे सर से पिताजी का साया उठ गया था और चुकि परिवार में मैं सबसे बड़ा भाई था मेरे पिछे तीन और भाई थे माता जी थी तो हम तो यही सोस्ते थे कि हम खेती बाड़ी करेंगे भाईयों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे उनको नोकरी दिलाएंगे और माता जी का भी सेवा करेंगे और भाईयों को भी सक्षम बनाएंगे और पढ़ाई पूरी करके हमने भारती जनता पार्टी जोईन की और भारती जनता पार्टी ने जो भी दाई तो दिया उसको पूरी इमानदारी और निष्ठा के साथ करते गया और हम कभी सोचे नहीं थे, हम तो मुख्यमंत्री की बात आप कहते हैं हम सरपंज भी बनने किस नहीं सोचे थे, कि हम कभी जीवन में सरपंज भी बनेंगे कि हमने जो निष्ठा पूर्वक पार्टी के लिए काम किया, उस पर विश्वास करके पार्टी हमको आगे बढ़ाते गई हम एक पंज से अपनी राजनीति की आत्रा सुरू किये पांस साल पंज रहने के बाद सरपंज बने और निर्विरोज सरपंज थे छे महना हुआ था और विधान सभा का चुनाव आ गया, भारते जनता पाटी ने मुझे भारते जनता पाटी विधायक का परत्यासी बनाया और अच्छे से पहला ही चुनाव हम जीते विधायक का, जनता ने हमें जीताया उसके बाद लगातार आगे बढ़ते गए, कभी पीछे मुड के देखे नही और जनता के आसिरवात से और हमारे सिर्ष नेताओं के विश्वास से, तीन बार विधायक, चार बार सांसद, तीन बार प्रदेश सद्धस का दाइत्व और मोदी जी जब 2014 से लेकर 2019 तक प्रधानमंत्री बने तो उनके सासन के प्रथम कारकाल में राजमंत्री के रूप में मुझे काम करने का आउसर मिला और जब 2023 का विधान सभा चुनावाया तो भाति जनता पाटी फिर कुनकूरी विधान सभा से होंको अपना प्रत्यासी बनाया चुनाव जिते और आज हमारा सोभाग है हमारे पार्टी के सिरस्ट लोगों का विष्वास है और जनता का सिर्वाद है कि आज मुख मंत्री के दाइत तो पर हैं सरपंच के बारे में आपने सोचा नहीं था मुख मंत्री आप बन गए कभी आपने कुछ मांगा नहीं बहुत कुछ आपको मिला 2000 में वाजपईजी ने 36 गड़ बनाया 24 साल हो चुके हैं अब इसको 36 गड़ की अगर इस वक्त हम अर्थवे वस्ता देखें तो लगबख 5 लाग करोड के करीब है अब आपने ये एक अपने लिए चुनौती ले ली है कि अगले चार साल में हमने इसको 10 लाग करोड पे ले जाना है इसको इस अर्थवे वस्ता को अब जब आप उसको देखते हैं 5 लाग से 10 लाग करोड तो किस तरीके से आप देखते हैं कि कौन से वो खास आपके focus areas रहेंगे जिनके उपर आपकी खास नजर रहेगी जिससे ये जल्दी जल्दी हो सकेगा देखे मैंने पहले ही कहा है कि 36 गड़ एक पिछड़ा हुआ राज था और आज 36 गड़ को 24 साल हो गए और इसमें ज्यादा समय तक भारती जन्ता पार्टी की सरकार रही है तो आज 36 गड़ का जो भी विकास हुआ है ये भारती जन्ता पार्टी की सरकार में हुआ है जिसका जिकर मैं कर चुका हूँ यहाँ पर भुकमरी होती थी यहाँ पर रोड नहीं होते थे पिने की पानी की समस्या थी लेकिन आज पिछले पंदर वरसों में जो भी यहाँ व विजली पानी इस सब हमारी सरकार न要पया है और भारत सरकार में भी जब जब भारती जन्ता पार्टी सरकार में रही है अभी दस वरसों से श्री नरेंद मोदी जी प्रधान मंत्री है तो उनकी अनेक कल्यानकार योजनाओं के माध्यम से 36 गड़ का बिकास हुआ है आज अगर घर minute बिजली पहुँची है तो ये भी नरेन्द मोधी जी का सुभाके उजुना है हर घर बिजली उजुना है अज घर में अगर नल के द्वारा पानी पहुचा रहे है ये भी मोधी जी का जल जीवन मिसन और सहरी छेत्रों में अमरित मिसन इसका योगदान है आज अगर हमारी माता और बहनों को धुआ से मुक्ति देलाने के लिए प्रधानमंती उजलाय उजना में गैस का सिलिनर देने का काम इस देश में किसे ने किया है तो यह भी भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया ह है यहां गरीब लोगों को सब के सीर में पका का च्छत हो इसके लिए प्रधानमंती आवास इब्योस्थाई भी हमारी सरकार ने किया है घर-घर जंधन का खाता आज जंधन का खाता के माध्यम से जो भी सरकार का जो पैसा है वो सत परतिसत लोगों तक पहुंच रहा है तो यह सब काम स्वक्ष भारत मिसन योजना अदन्य नरेंद मोंदीजी ने इस देश में लागू किया आज सोचाले निर्माण का काम हमको अच्छी तरह से याद है जब 15 अगस 2014 को प्रधानमंती के रूप में लालकिला के प्राचीर से स्वक्ष भारत मिसन की घोसना किये तो विरोधी हस्ते थे कि ये टैलेट बनवान्य का काम ये साब सुफाई का काम ये परधानमंत्री का है क्या लेकिन हम लोग गाओं के लोग हैं हम लोग जानते हैं कि गरीबों के लिए सोचाले का निर्माण कितना मनलब महत्मून है उनके माना और समान से जुड़ा हुआ है वो शुर्यास्त का बाड़ जो होती ठीकि कब सुर्यास्त हो तो सोच के लिए बाहर निकलें किने सब मान और समान को किसी ने इस धेश में समझा है तो हमारे एक गरीब का बेटा प्रधानमतिर्जी नुर्ट मुदी जी ने समझा और आज इस देश के गरीब परिवार के लिए सोचाले का निर्माण हुआ कई प्रदेश में इस सोचाले को विजद घर के नाम से भी जानते हैं तो इस तरह से गरीबों के लिए काम किया और मुझे अच्छी तरह से याद है जब 2014 में प्रदानमंती के रूप में पहले दिन पर्लामेंट में परवेश किये तो सबसे पहले तो पर्लामेंट को जुग कर उन्होंने पढाम किया और पहले ही अपने उद्वधन में उन्होंने कहा था कि मेरी ये सरकार गरीबों के लिए समर्पित सरकार रहेगी और उनका पहला पांस साल गरीबों के लिए ही समर्पित रहा गरीबों के लिए सोचाले का निर्माण, गरीबों के लिए जंधन खाता गरीबों के लिए गैस का सिलिंडर देने का काम इस सारा काम गरीबों से जुड़ा हुआ उन्होंने पहले पांस साल में किया